अससलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हैं सभी दोस्त उम्मिद करता हूँ आप सभी दोस्त अच्छे और खेरियत से होंगे आज की इस वीडियो के अंदर में आपको बताने वाला हूँ इमो पे इमो पे क्या है तो दोस्तों जिस तरह से मोबाईली पे एश्टीसी पे यू आर प कर देता हुआ सबसे पहले आपको अपने मोबाईल के अंदर ओपन करना है और आपको यहां पर जाना tulee आपने प्रोषड के उपर यहां पर आपको का ऊपी संदेखने को मिल जाए घृ점 आपके इमो के अंदर यहां और आपके मोबाईल सबोर्च के लियहां सवुदी कैसि करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आई आएगा यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी चार कंट्री अभी जो हैं उसके उपर click करना thereी का विसा सकते हैं तो ज्यसे मैं इंडिया से हूं यहां में फिलाल इंडया के उपर oblique करते हूं इसके बाद यू पे यहां पर हंड्र यहां पर हम करने गर जते हैं यानि रियाल का आपको इंथा लिदे मिलता है यहां पर हमिआसे कमपेर 9 आभार आपके सामने काफी साहरेप जाएंगे जैसे मोबार वैल की yn यहां पर आपको बहुत सारे बैंक्स तो हो जाएंगे कौन सा बैंक कितना रेट दे रहा है तो जैसे मोबाईली पे इसके उपर क्लिक करेंगे तो यहां जो है एक रियाल का 21 रुपे 78 पैसे आपको मिल रहा है आट रियाल पांच पैसे इसकी टांसपर फीस है इसी तरीके से यहां पर हम दोसरा चेक कर लेते हैं जैसे यूर पे क्या दे रहा है यूर पे के ऊपर क्लिक करते हैं तो एक रियाल का 21 रुपे 77 पैसे और इसकी ट्रांसपर फीस जो है 14 रुपे 25 पैसे चोहदा रियाल पिचानवा हला है इसकी ट्रांसपर फीस इसी तरीचे से आप यहां पर एच्टी सी पे एक रियाल का 21.44 पैसे और ट्रांसपर फीस शक्तरा रियाल 25 पैसे तो यहां पर आप चेक करसकते हैं जैसे टहवियर एक रीयाल का 21 ती अत्र और 17 रूबे 25 अलए जो है इसकी ट्राנסफर पीस है इस तरिके से दोस्तों आप यहां पर चेक करसकते हैं क्यों सा बैंक आपको एक रियाल का कितना रेट दे रहा है और उसकी transfer fees कितनी है यानि जिससे भी आपको फायदा होने वाला है आप उस bank से अपने पैसे को transfer कर सकते हैं तो यहाँ पर अभी जो है transfer करने का option नहीं आया है यानि अभी तक कोई इसका नए update नहीं आया है जैसा ही कोई इसका नहीं आपडेट आएगा बाद में आसकता है इस पैसे transfer हो तो जैसे कोई इसका नहीं आपडेट आएगा उसकी जानकारी भी मैं आपको यहाँ पर दे दूँगा उम्मित करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आए